चलिए सर स्टार्ट हो गया। One minute please, checking, yes check, okay. So guys, आज अपना पहला टॉपिक है मैथ्स से स्टार्ट कर रहे हैं, जैसा कि आप सभी को पता है। और DRDO MTS के स्टूडेंट के लिए तो ये क्लास ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है ही, क्योंकि आपने थंबनेल पर देख ही लिया होगा। एंड जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बता दूं, जो स्टूडेंट रेलवे एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं DRDO MTS के लिए तो है ही ये, ठीक। जो स्टूडेंट रेलवे की तैयारी कर रहे हैं वो भी इस वीडियो को देखेगा, क्योंकि रेलवे के लिए भी यहाँ से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, रेलवे NTPC Group D दोनों के लिए। जो स्टूडेंट यूपी के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे यूपी लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं, यूपी कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं, या फिर यूपी के आ, किसी अदर एग्जाम टीजीटी पीजीटी में आ, जहां पर ये Simple Interest के क्वेश्चंस आते हैं तो उनकी तैयारी कर रहे हैं, तो उन स्टूडेंट्स के लिए भी ये बेहतर क्लास रहने वाली है। देखिए, कोई भी टॉपिक हम पढ़ाएंगे, कोई भी टॉपिक पढ़ाएंगे तो ऐसा नहीं करेंगे कि उस टॉपिक को छोटा सा चार पांच क्लास में ही बंद करते हैं। हमारा वो काम नहीं है। हम सटीक न्यूज़ देते हैं, यानी कि एक बार में पढ़ाएंगे पर इतना अच्छा पढ़ाएंगे कि बाकी फिर कभी आपको इस टॉपिक को पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले जितने भी स्टूडेंट DRDO MTS के हैं वो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देंगे। आज का अपना टॉपिक है, सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं साधारण ब्याज। साधारण ब्याज, देखिए राइटिंग वगैरह पर मत जाइएगा, ओके। Simple Interest से हम स्टार्ट कर रहे हैं। हालांकि मेरे को आ, स्टार्ट जो करना था वो करना था सबसे पहले परसेंटेज, लेकिन इस बार अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं Simple Interest से, साधारण ब्याज से। तो DRDO के स्टूडेंट तो क्लियर हो ही जाइए, क्योंकि 60 से 70 दिन अब ये क्लास चलने वाली है। और एक टॉपिक को जिसको मैं पकड़ूंगा, यानी कि अर्थमेटिक्स से स्टार्टिंग की है और एलजेब्रा भी स्टार्टिंग कर दी है एडवांस मैथ में। तो जो सिंपल यहाँ पर मैं अर्थमेटिक पढ़ाने वाला हूं आपको, जितने भी स्टूडेंट DRDO के हैं तो उन सभी स्टूडेंट का ध्यान यहीं पर होना चाहिए। सबसे बड़ी बात यह है, आप पेन कॉपी लेके बैठेंगे और जो भी मैं क्वेश्चन दूंगा उनका रिवीजन भी करेंगे डेली के डेली, ठीक। तो यहाँ पर आपको रिवीजन क्वेश्चन भी मिलेंगे, आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में नोट्स भी मिलेंगे जो कि हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मिलेंगे, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिए हैं, वहाँ से आप ज्वाइन हो जाइएगा। वहाँ पर आपको नोट्स भी प्रॉपर तरीके से मिलने वाले हैं। तो आज हमने जो टॉपिक स्टार्ट किया है Simple Interest, इस टॉपिक को पढ़ने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले मैं इसको बेसिक से लेकर चलने वाला हूं। बेसिक से, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा कि आपको हाई लेवल के क्वेश्चन करा दिए जाए, नहीं, आपको बेसिक से पढ़ाया जाएगा। सबसे बड़ी बात होती है, पहला पॉइंट होता है इसके अंदर प्रिंसिपल। Simple Interest स्टार्ट करते हैं। पी का मतलब होता है प्रिंसिपल। प्रिंसिपल आखिरकार क्या होता है?
जब हम Simple Interest पढ़ रहे हैं तो हमें प्रिंसिपल पता होना चाहिए। हिंदी में बोलते हैं इसको मूलधन। क्या बोलते हैं? मूलधन। जैसे मान लीजिए कि मुझे सौ रुपये, आपने मेरे से मांगे कितने रुपए? सौ रुपये मांगे। आपने बोला कि सर मुझे सौ रुपये दीजिए। मैंने क्या किया, आपको सौ रुपये दे दिए। आपको क्या कर दिया, सौ रुपये दे दिए। अब आप बोले कि सर सौ रुपये तो आप दे रहे हो, लेकिन आपने बोला कि दो साल के लिए चाहिए मुझे, यानी कि टाइम कितना हो गया, टाइम समय कितना हो गया यहाँ पर। मैंने बोला कि समय कितना समय के लिए चाहिए आपको, तो आपने बोला कि सर मुझे ये जो रुपए चाहिए ये मुझे दो साल के लिए चाहिए। कितने साल के लिए? दो साल के लिए चाहिए। तो जो टाइम होता है उसको हम टी से रिप्रेजेंट करते हैं, प्रिंसिपल जो होता है उसको हम पी से रिप्रेजेंट करते हैं, टाइम को हम टी से रिप्रेजेंट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट, प्रिंसिपल को हम पी से रिप्रेजेंट करते हैं, टाइम को हम टी से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक, अब मैं भाई फोकट में तो आपको देने वाला नहीं हूं पैसे, फोकट में थोड़ी दूंगा पैसे। तो आपने बोला कि सर इसका लोगे क्या, भाई इसका लोगे क्या? मैंने बोला कि मुझे चाहिए दो परसेंट की ब्याज, यानी कि रेट क्या चाहिए, रेट होगी यानी कि दर क्या है, दो परसेंट की ब्याज पर चाहिए। आपने बोला कि सर मुझे दो परसेंट की ब्याज पर दे दीजिए। मैंने बोला दो परसेंट की ब्याज पर आप ले लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो प्रिंसिपल क्या हुआ, जो मैंने आपको पैसे दिए, जो मैंने आपको रुपए दिए, वो क्या हुआ, प्रिंसिपल। कितने समय के लिए, दो साल के लिए, तो टाइम हो गया। क्या लगा, रेट लगाई, दर लगाई। अब दो परसेंट की जब दर लगाई तो आपने बोला कि सर अब दो साल बाद क्या बोला आपने कि सर अपने पैसे वापस ले लीजिए। आपने बोला कि सर अपने पापा, हाँ, जो पैसे हैं उनको वापस लीजिए। मैंने बोला मेरे को पैसे लौटा दीजिए आप, यही तो बोलूँगा। तो आपने क्या किया, उन पैसों को लौटाया। आपने मुझे लौटा दिए एक सौ दस रुपये, मान लीजिए, अभी ये एग्जैक्ट नहीं है, मान लीजिए आपने मुझे एक सौ दस रुपये लौटा दिए, ठीक, कोई दिक्कत। तो जो एक सौ दस रुपये में ये जो दस रुपये एक्स्ट्रा हैं, क्या जो दस रुपये एक्स्ट्रा हैं ये क्या दिया आपने, ये दिया आपने मुझे साधारण ब्याज। क्या दी, साधारण ब्याज दी, Simple Interest दिया। एसआई इसी को बोलते हैं। तो एसआई किसको बोलते हैं समझे, मूलधन पर, मूलधन पर किसी निश्चित समय में लगाई गई दर द्वारा अर्जित धनराशि क्या कहलाएगी, साधारण ब्याज, Simple Interest कहलाएगी। बेसिक से समझा रहा हूं, ठीक। मूलधन पर, प्रिंसिपल पर किसी निश्चित समय के लिए लगाई गई दर द्वारा प्राप्त धनराशि साधारण ब्याज कहलाती है। बात समझ में आई? पॉइंट टू पॉइंट क्लियर करेंगे, ठीक है। चलिए इसको साफ कर देते हैं।
ओके ओके ओके, ये भी सेट नहीं हो पा रहा है, ठीक से सेट नहीं हो पा रहा है भाई, ये इसको सेट करो। चलो ठीक, अभी समझे, अभी समझते हैं, एक एक करके समझेंगे सभी पॉइंट्स को, ठीक है। तो आप जितने भी स्टूडेंट हैं DRDO MTS के, अपने दोस्तों को जोड़ लीजिए, क्योंकि यह सबसे बड़ा काम है दोस्तों को जोड़ने वाला। ये रुक नहीं पा रहा है यार, क्या चक्कर है। चलिए देखिए, तो प्रिंसिपल आपने समझा, प्रिंसिपल को पी से रिप्रेजेंट करते हैं, टाइम को टी से रिप्रेजेंट करते हैं, रेट को आर से रिप्रेजेंट करते हैं, Simple Interest को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एसआई से रिप्रेजेंट करते हैं। और मान लीजिए जो आपने मुझे रुपए दिए उसको बोलेंगे अमाउंट। क्या बोलेंगे? अमाउंट। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं मिश्र धन, मिश्र धन। इसको क्या बोलते हैं? साधारण ब्याज, साधारण ब्याज। इसको बोलते हैं दर। ये आपका समय और ये क्या हो गया? मूल धन। ये क्या हो गया? मूलधन। ट्रिक्स भी बताऊंगा, कॉन्सेप्ट भी समझाऊंगा, हर एक चीज से आपको क्वेश्चन समझाने की कोशिश करेंगे, ठीक। अब लेट सपोज कर लीजिए कि आपने पहला सवाल लेते हैं, आपने क्या किया, मेरे से दस हजार रुपये ले लिए। कितने रुपए लिए? दस हजार रुपये आपने मुझे मेरे से लिए, आपने लिए, ठीक। दस हजार रुपये रेट कितनी थी? रेट थी पाँच परसेंट की। कितनी थी? पाँच परसेंट की ब्याज पर, पाँच परसेंट की दर से दस हजार रुपये आपने मुझसे तीन साल के लिए लिए। कितने साल के लिए? तीन साल के लिए लिए। तो आप मुझे कितना साधारण ब्याज दोगे, यानी कि Simple Interest मुझे कितना मिलेगा तीन साल बाद। इस सवाल को करने के अलग-अलग फॉर्मेट में अलग-अलग तरीके हैं। इसको हम फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, इसको हम विदाउट फॉर्मूले से भी कर सकते हैं। कैसे, वो समझिए। देखिए, सबसे पहले हम समझते हैं Simple Interest का फॉर्मूला होता है, एसआई का फॉर्मूला होता है principal into rate into time बटा सौ। क्या होता है? Principal into rate into time बटे सौ। यह साधारण ब्याज Simple Interest SI equal to होता है। बोलिए कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को? ठीक, अब यहां से हमें क्या निकालना है? Simple Interest निकालना है। जी सर, हम Simple Interest निकालेंगे। ठीक, तो कितने रुपए? दस हजार रुपए प्रिंसिपल हो गया हमारा। रेट कितनी हुई? पांच परसेंट की रेट हुई।
टाइम कितना हुआ? तीन साल का टाइम हुआ अपॉन हंड्रेड। One two one two, zero से जीरो कैंसिल आउट। बोलो कोई दिक्कत? किसी भी स्टूडेंट को कोई समस्या? ठीक, बोले कोई दिक्कत? किसी भी स्टूडेंट को कोई समस्या? ठीक। अब यहां से अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो सौ का गुणा सौ गुणे पांच तिया पंद्रह, फाइव थ्री या फिफ्टीन, और ये कितना हो गया? पंद्रह सौ रुपये निकले। यानी कि तीन साल बाद, तीन साल बाद आप मुझे साधारण ब्याज के रूप में, Simple Interest के रूप में आप मुझे पंद्रह सौ रुपये देंगे। अब मैंने पूछा कि आप पंद्रह सौ रुपये तो मुझे दोगे, लेकिन अमाउंट कितना दोगे? अमाउंट कितना दोगे? अमाउंट तो आपने बोला कि सर मुझे प्रिंसिपल जो आपने दिया था उस पर मैं Simple Interest लगा के दे दूंगा। भाई तीन साल बाद आपने मुझे से दस दस हजार रुपये लिए, दस हजार रुपये पर तीन साल में जितना ब्याज लगा उसे जोड़ के मैं आपको दे दूंगा। तो अमाउंट का फॉर्मूला हो गया प्रिंसिपल प्लस Simple Interest. बोलो कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को? तो प्रिंसिपल कितना है? दस हजार रुपये। Simple Interest कितना है? पंद्रह सौ रुपये। तो टोटल कितना बन गया? ग्यारह हजार पांच सौ रुपये। टोटल कितना बन गया? ग्यारह हजार पांच सौ रुपये। ये बेसिक है, बिल्कुल पहले स्तर पर बता रहा हूं। अब इसी सवाल को जो आपने सवाल किया है, इस सवाल को ऐसे नहीं करना था, इस सवाल को ऐसे नहीं करना था। कैसे करना था? आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन एग्जाम में आपको इसको फास्ट करना होगा। कैसे वो समझिए। चलिए इसी सवाल को कैसे करना था वो समझ लेते हैं। वन मिनट। अच्छा जी, देखिए जो Simple Interest होता है, जो साधारण ब्याज होता है, प्रत्येक वर्ष के लिए समान होता है। साधारण ब्याज, साधारण ब्याज प्रत्येक वर्ष के लिए, प्रत्येक वर्ष के लिए समान होता है, अगर दर समान हो, समान होता है। ठीक, साधारण ब्याज प्रत्येक वर्ष के लिए समान होता है, तो जो पहले साल के लिए लगा होगा वही दूसरे साल के लिए लगा होगा, वही तीसरे साल के लिए लगा होगा। तो दस हजार रुपये पर, दस हजार रुपये पर पहले साल के लिए पांच परसेंट की दर से कितना लगा होगा? तो पांच परसेंट, परसेंट को हटाएंगे तो हंड्रेड का लगाएंगे divide, zero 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 zero, यानी कि कितना लगा? पांच सौ रुपये लगा। कितना लगा? ये कितने का आया? एक साल का, वन ईयर।
वन ईयर का कितना निकला Simple Interest, एक साल का Simple Interest कितना निकला, ये आया पाँच सौ रुपये। एक साल का पाँच सौ रुपये है तो तीन साल का कितना होगा भैया मेरे भाई, एक साल का पाँच सौ रुपये है तो तीन साल का कितना होगा, तीन साल का आप बोलोगे three year Simple Interest, three year Simple Interest ये कितना होगा, तो तीन गुणे पाँच सौ, क्योंकि मैंने पहले ही लिख दिया है कि साधारण ब्याज प्रत्येक वर्ष के लिए समान होता है। ठीक, तो तीन साल के लिए कितना होगा, पंद्रह सौ रुपये। तो वो जो आपको फॉर्मूला लगाना था उस फॉर्मूले की आपको आवश्यकता ही नहीं थी। अब आपको अमाउंट की बात करें तो अमाउंट वही आएगा आपका। बहुत बेसिक से स्लो मोशन में पढ़ा रहा हूं, तो इसका मतलब ये है कि मैं आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहा हूं आपके। तो तीन साल का दस हजार और पंद्रह सौ वही ग्यारह हजार पाँच सौ रुपये। तो आप बताइए ये फास्ट है या वो फास्ट है? वहां आपको फॉर्मूला लिखना पड़ेगा, यहां आप इन चीजों को सॉर्ट कर सकते हो, लिख भी नहीं सकते। चाहो तो मत लिखो, डायरेक्ट आराम से आंसर आ जाएगा। बोले कोई दिक्कत। अब पहुंचते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर। जो हमने सीखा, जो हमने सीखा अब उसको अप्लाई करने की बारी है हमारी। ठीक, जो हम सीख चुके हैं अभी तक उसको अप्लाई करने की जरूरत है। चलिए देखिए हमने क्या सीखा, Simple Interest के बारे में थोड़ा सा सीखा। Let suppose कर लीजिए, दूसरा सवाल लेते हैं, प्रिंसिपल कितना है, छह, आ, छह हजार रुपये। प्रिंसिपल कितना है, छह हजार रुपये। कितने साल के लिए, चार साल के लिए, फोर इयर्स के लिए। DRDO MTS के स्टूडेंट बेफिक्र हो जाएं और अपने दोस्तों को ज्यादा से ज्यादा यहां पर जोड़ें। जितना ज्यादा आप जोड़ोगे, जितना अधिक मुझे रेस्पॉन्स मिलेगा, कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट लिखिए, जितना अधिक आपका रेस्पॉन्स मिलेगा उतनी ही ज्यादा क्लासेस आपके लिए आने वाली हैं। तो ये डिपेंड करता है आप पर। ठीक, अब ये जो इंटरेस्ट है, मान लीजिए Simple Interest कितना है, पंद्रह सौ रुपये है। कितना है, पंद्रह सौ रुपये है। अब आपसे पूछा क्या गया है, आपसे पूछा गया है कि सर रेट बताइए। क्या बताइए, रेट बताइए। अभी हमको रेट दे रखा था, लेकिन अब हम क्या कर रहे हैं, रेट को निकाल रहे हैं। अभी हमको रेट दे रखा था, अब हम रेट को निकाल रहे हैं। पहला फॉर्मेट क्या होगा, फॉर्मूला का होगा। सिखाने वाला हूं सब कुछ, फॉर्मूले को भी साथ लेके चलने वाला हूं। तो फॉर्मूले से अगर हम इस क्वेश्चन को करते हैं तो Simple Interest का फॉर्मूला होता है principal into rate into time बटा सौ। क्या यही होता है? बिल्कुल यही होता है सर। Simple Interest कितना दे रखा है, पंद्रह सौ रुपये दे रखा है।
प्रिंसिपल कितना दे रखा है, छह हजार रुपये दे रखा है, इंटू रेट कितनी दे रखी है, तो रेट हमको निकालनी है। टाइम कितना है, चार साल का, वटे सौ, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट हुआ, बोलो कोई दिक्कत। एक इस जीरो से इस जीरो को कैंसिल आउट करेंगे, तीन से कैंसिल करेंगे तो तीन पंजे पंद्रह जीरो पचास बार, और तीन से कैंसिल करेंगे तो तीन दूनी छः, दो से कैंसिल करेंगे पच्चीस बार, तो बन के क्या आ गया, ये आ गया बन के क्या बना, twenty five equal to four R आ गया। रेट निकालेंगे तो क्या करेंगे, चार का भाग लगा दो तो पच्चीस बटा चार, ये कितना होगा sir, six mixed one by four percent के बराबर होगा। तो रेट क्या निकली, रेट निकली छह सही एक बटा चार परसेंट। लेकिन इतना ताम झाम करने की हमें आवश्यकता नहीं थी, बिल्कुल भी नहीं थी, कतई नहीं थी। अब आप बताइए कि क्या हम फॉर्मूला एग्जाम में लिखेंगे? जी नहीं, मेरा काम है बेसिक से सिखाना, तो मैं बेसिक से जरूर सिखाऊंगा भाई। बेसिक को पहले अपना आधार बना के चलेंगे। अब इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, छह हजार रुपये, छह हजार रुपये चार साल के लिए दिए जाते हैं, छह हजार रुपये चार साल के लिए दिए जाते हैं तो हमें ब्याज मिलती है पंद्रह सौ रुपये। कितनी मिलती है, पंद्रह सौ रुपये मिलती है। छह हजार रुपये जब चार साल के लिए दिए जाते हैं तो ब्याज मिलती है पंद्रह सौ रुपये। तो भैया एक बात बताओ, जब छह हजार रुपये को ही, जब छह हजार रुपये को ही एक साल के लिए दिया जाए, छह हजार रुपये को ही जब एक साल के लिए दिया जाए तो ब्याज कितनी होगी, क्योंकि साधारण ब्याज प्रत्येक वर्ष के लिए समान होती है, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। तो चार का लगा देंगे इधर डिवाइड, कितना आएगा पंद्रह सौ बटा चार, कितना आएगा पंद्रह सौ बटा चार। चार का लगाइए भाग, काटेंगे तो कितना बनेगा, चार तिया बारह बचे तीन, चार सत्ते अट्ठाईस और चार पंचे बीस, कितना निकला तीन सौ पचहत्तर रुपये निकले। ये इससे आसान होगा ये, जब इसको आप बरबली कर सकते हो। छह हजार रुपये, छह हजार रुपये एक साल के लिए दिए जाते हैं तो ब्याज मिलता है तीन सौ पचहत्तर रुपये। कितने रुपए मिलता है, तीन सौ पचहत्तर रुपये मिलता है। और यही बात कही गई है कि एक साल के लिए दिया गया, एक साल के लिए एक साल का जो Simple Interest होगा उस पर हम रेट निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो कितना, तीन सौ पचहत्तर रुपये हमें मिलते हैं, तीन सौ पचहत्तर रुपये हमें मिलते हैं, कितने पर, छह हजार रुपये पर मिलते हैं। कितने पर, छह हजार रुपये पर। तीन सौ पचहत्तर रुपये मिलते हैं छह हजार रुपये पर। परसेंट निकालेंगे तो कितने का गुणा, सौ का कर देंगे मल्टीपल, एक जीरो दो जीरो, दोनों जीरो कैंसिल आउट हो गए। पांच से काटेंगे तो यह जाएगा बारह बार, और इसको पांच से काटेंगे तो पांच सत्ते पैंतीस बचे दो पचम पच्चीस, तो पचहत्तर बटा बारह आएगा। यहां से कैंसिल आउट करेंगे तो ये पच्चीस और ये कितना होगा तीन चौका बारह, यानी कि कितना निकला six mixed one by four percent ही आया। ये क्वेश्चन जब हम वर्बली करेंगे तो हमें इतने ताम झाम को लिखने की बात नहीं आएगी, लेकिन जब हम इस क्वेश्चन को फॉर्मूले से करेंगे तो सिर्फ हमारे दिमाग में एक ही चीज होगी कि भैया फॉर्मूले से इसे टपका दो। लेकिन अगर हमने फॉर्मूला भी पढ़ रखा है और हमने कॉन्सेप्ट ट्रिक वाला भी पढ़ रखा है तो हम दोनों को साथ लेकर कभी भी फंसेंगे नहीं। बात समझ में आई कि नहीं? क्लियर है? कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को, कोई समस्या? चलिए नेक्स्ट देखते हैं, पहुंचते हैं अपने नेक्स्ट पेज पर। देखिए ठीक, चलिए आप लोग शेयर कर दीजिए, जितना भी बन सके उतना शेयर करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, अपने मित्रों के साथ शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। मैं यही बोलूँगा, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, नए आए हैं, सब्सक्राइब कर लो भाई। स्पेशली बोलने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए आपको। मुझे लगता है कि आप सीरियस कैंडिडेट होंगे, अपने आप में ही बेहतर तरीके से आप तैयारी कर रहे होंगे। चलिए ये माइक की समस्या को सही कर देंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक और क्वेश्चन लेते हैं। जब तक हमारा प्रैक्टिस भी अच्छी खासी नहीं हो जाएगी तब तक हम टपकाते ही रहेंगे सवालों को, यानी प्रैक्टिस करते ही रहेंगे। मान लीजिए कि प्रिंसिपल है चौंसठ सौ रुपया, कितना है? चौंसठ सौ रुपये प्रिंसिपल है, छह हजार चार सौ रुपये चार साल के लिए, कितने साल के लिए? फोर इयर्स के लिए। छह हजार चार सौ रुपये चार साल के लिए दिए जाते हैं, तो हमें जो Simple Interest मिलता है वो मिलता है आठ सौ रुपये। कितना मिलता है? आठ सौ रुपये Simple Interest मिलता है, साधारण ब्याज मिलता है। तो बताइए भैया कि रेट क्या होगी?
बताइए रेट क्या होगी। अब आपके पास इस सवाल को करने के कितने तरीके हैं, आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि दो तरीके हैं। अभी तक कितने हुआ करते थे, एक फॉर्मूला वाला, लेकिन अब कितने हैं, अब आपके पास दो तरीके हैं। पहला फॉर्मूले वाला बेसिक, तो बेसिक को भी देख लेते हैं। बेसिक क्या है, इसको जो सॉल्व करने का बेसिक तरीका है वो भी बहुत ज़्यादा आसान है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा टफ हो। ठीक, जो बेसिक तरीका है वो है हमारा फॉर्मूले वाला, simple interest equal to principal into rate into time upon hundred. बोलो किसी भी स्टूडेंट को कोई समस्या? अब ये तरीका तो हम पर आता है। Simple Interest कितना है, आठ सौ रुपये है। प्रिंसिपल कितना है, प्रिंसिपल है चौंसठ सौ रुपया। इंटू रेट कितना है, तो रेट है भैया निकालना है, इंटू टाइम कितना है, चार साल का है, बटे सौ। Double zero double zero double zero double zero कितना आया, आठ सौ बराबर, आठ सौ बराबर चौंसठ गुणे चार गुणे आर, इसके बराबर आया। चार से कैंसिल करिए दो बार, दो सौ बार, तो दो सौ बराबर चौंसठ गुणे आर. अच्छा, चार से कैंसिल करिए, चार से करेंगे तो सोलह बार और ये जाएगा चार पंजे बीस, पचास बार। दो से कैंसिल आठ और दो से कैंसिल पच्चीस, तो यानी कि पच्चीस बराबर एट आर. आर बराबर क्या होगा, पच्चीस बटे आठ। ये कितना बनेगा, three mixed one by eight percent. बहुत जगह पर बहुत सवालों में तो ये सवाल इस तरीके से करना भी आसान होता है, लेकिन इस टाइप के सवाल को जब देखेंगे तो कैलकुलेशन का भंडार मिलता है और यहाँ पर हम फंस जाते हैं, क्योंकि एग्जामिनेशन हमको सिर्फ 30 से 35 सेकंड किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए देता है, चाहे कोई भी एग्जाम हो। अब इसी क्वेश्चन को हमें करना हो एक अच्छे लेवल के तरीके से, तो वो समझिए कैसे करेंगे। भाई मेरे को एक बात बताइए, एक बात बताइए, यहाँ पे तो नहीं आएगा, चलिए साफ कर देता हूं मैं, आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक, पॉज करके देख लीजिएगा। ओके, अगर इसी सवाल को मैं अपने मेथड से बताता तो कैसे बताता, चौंसठ सौ रुपया, चौंसठ सौ रुपया आपने चार साल के लिए लिया। कितने साल के लिए लिया सर? फोर साल के, फोर इयर्स के लिए लिया। आपने ब्याज कितना दिया मुझे? मुझे आपने ब्याज दिया आठ सौ रुपये। जब छह हजार चार सौ रुपये को चार साल के लिए दिया जाता है तो ब्याज आठ सौ रुपये मिलता है। जब छह हजार चार सौ रुपये को चार साल के लिए दिया जाता है तो ब्याज आठ सौ रुपये मिलता है। जब छह हजार चार सौ रुपये को एक साल के लिए दिया जाता तो आप ब्याज कितना देते? आप ब्याज कितना देते? चार का लगा देंगे भाग, यानी कि दो सौ रुपये, यानी कि प्रत्येक वर्ष चौंसठ सौ रुपये पर आप मुझे दो सौ रुपये ब्याज के रूप में देते हो। ठीक, तो अगर दो सौ रुपये ब्याज मिलती है, कितने पर मिलती है भैया? चौंसठ सौ रुपये पर मिलती है, और परसेंट निकालने के लिए हंड्रेड परसेंट का मल्टीपल करेंगे, क्या निकलेगी? रेट निकलेगी। बोलो कोई दिक्कत, किसी भी स्टूडेंट को कोई समस्या? ठीक, सॉल्व करती हैं। वन टू वन टू, क्या बचा? वही दो सौ बट्टे आठ। तो कैंसिल आउट करेंगे, आठ से, हाँ, चार से करेंगे सोलह बार, चार से करेंगे पचास बार, दो से करेंगे आठ बार और दो से करेंगे पच्चीस बार, यानी कि रेट जो निकली वो आई पच्चीस बटा आठ परसेंट या फिर eight mixed one by three percent के बराबर। वही सवाल था, वही पैटर्न था, वही क्वेश्चन था, लेकिन सॉल्व करने का तरीका अलग हो गया। जो आपका मेथड था वो था simple interest equal to principal into rate into time बटा सौ, लेकिन मेरा जो मेथड है वो थोड़ा सा अलग है। बच्चा सीधी सीधी बात बता दूं बेटा, आपको पढ़ने के लिए बहुत कुछ मिल सकता है, हर जगह मिल सकता है, कहीं भी पढ़ सकते हैं। सभी लोग, सभी लोगों का एक ही तरीका होता है, नॉर्मली 99% एक ही तरीका होता है, लेकिन कुछ जगह पर डिफरेंस पैदा होते हैं। तो आप फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, लेकिन कहीं-कहीं फॉर्मूले में आप फंस सकते हो, यहाँ पर फंसने के चांसेस नहीं। बहुत आसान सा तरीका है, कुछ मैंने ऐसा तो किया नहीं कि बहुत तगड़ा मेथड लगा दिया हो, बहुत आसान तरीके से किसी भी क्वेश्चन को आपको कराऊंगा तो उसके कम से कम दो पैटर्न बताऊंगा, दो तरीके कराऊंगा उसको सॉल्व करने के, और प्रैक्टिस भी अच्छी खासी कराने वाला हूँ। ठीक, तो आपने नोट कर लिया होगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए चलिए ले लिया, ठीक है। चलिए अभी क्या है, साफ करने के लिए नहीं है अपने पास, कोई बात नहीं, ले लेंगे भाई, अभी साफ करने के लिए ही नहीं है। चलिए कल लेके आएंगे बाजार से, इसके लिए डस्टर, आज ऐसे ही चलने दो। ठीक, आप लोगों का प्यार रहा, सम्मान रहा और आपने अपने भाई को प्यार दिया, तो सच मानिए आपके लिए बहुत कुछ लेकर आने वाला हूँ। पर डिपेंड करता है कि आप कितना शेयर करते हैं, आप कितना लाइक करते हैं, कितने ज़्यादा कमेंट लिखते हैं और कितना सब्सक्राइब करवाते हैं अपने दोस्तों के साथ। तो अपने फ्रेंड्स से भी बोला करिए कि भाई DRDO के लिए क्लास स्टार्ट हो चुकी है, सर पढ़ा रहे हैं, आप आइए DRDO की तैयारी करिए। ठीक, चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पेज पर, यानी कि नेक्स्ट पॉइंट पर। चलिए अब इन क्वेश्चन को इतना टाइम न दिया जाए, कितने टाइम में, मिनिमम टाइम में इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए, वो भी पैटर्न देखते हैं। देखिए लेट सपोज करिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड बोल देते हैं इसको। लेट सपोज कीजिए कि प्रिंसिपल अगर बारह हजार रुपये दिया है, प्रिंसिपल अगर बारह हजार रुपये दिया है, टाइम अगर तीन साल का दिया है, थ्री इयर्स का, टाइम कितना दिया है, थ्री इयर्स का दिया है। अमाउंट आपको मिलता है कितना, तो अमाउंट आपको मिलता है तीन साल बाद, ये कितना मिलता है, तो ये मिलता है अठारह हजार रुपये। क्या मिलता है, अठारह हजार रुपये। अब आपसे पूछा गया कि सर पहले तो बताइए रेट क्या होगी, आपसे पूछा गया रेट परसेंटेज क्या होगा। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया कि Simple Interest भी बता दीजिए, वो तो आ ही जाएगा ऑटोमेटिकली बीच में। तो आपको एक अभी फॉर्मूला बताया था मैंने कि अमाउंट इक्वल टू क्या होता है, अमाउंट इक्वल टू होता है प्रिंसिपल प्लस Simple Interest. मूलधन प्लस ब्याज को छोड़ दिया जाए तो ये अमाउंट के बराबर आता है। जब मूलधन को ब्याज में जोड़ा जाता है तो अमाउंट बन जाता है। क्या हम यहां से Simple Interest को नहीं निकाल सकते? कतई निकाल सकते हैं भैया। Simple Interest निकालेंगे तो कितना अमाउंट दिया उसमें से प्रिंसिपल को कर दीजिए माइनस। Simple Interest में से, आ, Simple Interest निकालने के लिए अमाउंट में से, अमाउंट में से प्रिंसिपल को क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। बोलिए कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को? तो Simple Interest कितना निकलेगा सर? Simple Interest निकलेगा, अमाउंट कितना है अठारह हजार रुपये माइनस प्रिंसिपल कितना है बारह हजार रुपये, तो आपका Simple Interest कितना निकला छह हजार रुपये। कितना आया Simple Interest भैया मेरे निकला छह हजार रुपये निकला। बोलो कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को, कोई समस्या? जब छह हजार रुपये Simple Interest निकला, साधारण ब्याज निकल के आया, तो अब हम निकाल सकते हैं रेट। तो वही formula Simple Interest equal to principal into rate into time बटे सौ। फॉर्मूला तो हमें यही लगाना होगा। तो Simple Interest कितना आया छह हजार रुपये, प्रिंसिपल कितना बारह हजार रुपये इंटू रेट कितना निकालना है, टाइम कितना हाँ, तीन साल का और बटा सौ। कितना आसान सवाल हो गया, बोलो कोई दिक्कत? वन टू वन टू, तीन से काटेंगे इसको कितनी बार, दो हजार, वन वन, तो दो सौ बराबर आ गया निकल के कितना, बारह गुणे आर, बारह का लगा देंगे डिवाइड, तो आर बराबर आएगा दो सौ बटे बारह। ठीक, अब यहाँ से कैंसिल आउट करेंगे, चार तीय बारह और चार से करेंगे तो चार पंजे बीस, पचास बटा तीन परसेंट। कितना आया, पचास बटा तीन परसेंट। ठीक, चलिए सर कितना निकला, पचास बटा तीन परसेंट। तो इसको क्या बोलेंगे, सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत। और यही क्या हो गया, इस सवाल का सही जवाब हो गया। चलिए बोलो, कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को, कोई प्रॉब्लम, कहीं कोई समस्या? ठीक, नोट कर लिया होगा। चलिए अब पहुंचते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर। कहां पहुंचते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पर। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है वो भी समझ लेते हैं। तो पहले इसको मैं साफ कर देता हूं। चलिए आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो, शेयर कर दीजिए भाई, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करो, ऐसे काम नहीं चलने वाला है। चलिए आप लोगों से बोलते नहीं हैं हम लोग तो आप शेयर भी नहीं करते, ऐसा मत करो, सपोर्ट करो, ढंग से पढ़ो, तरीके से पढ़ो। प्रिंसिपल दे रखा है आठ हज़ार रुपये, कितना दे रखा है, आठ हज़ार रुपये प्रिंसिपल, आठ सौ नहीं, आठ हज़ार रुपये, आठ हज़ार रुपये प्रिंसिपल है, अमाउंट है दस हज़ार रुपये, अमाउंट कितना है, दस हज़ार रुपये है। टाइम है चार साल का, फोर इयर्स का क्या है टाइम। चार साल के लिए आठ हज़ार रुपये दिए जाते हैं, तो चार साल बाद हमें दस हज़ार रुपये मिल जाते हैं। तो आपसे पूछा क्या है, रेट परसेंटेज क्या होगा, रेट परसेंटेज क्या होगा। चलिए आते हैं अपने पॉइंट पर। देखिए Simple Interest क्या होगा, तो दस हज़ार रुपये हमें मिलते हैं, आठ हज़ार को माइनस कर देंगे। जब अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस किया जाता है तो क्या निकलता है, Simple Interest कितना आएगा, दो हज़ार रुपये। कितना आएगा, दो हज़ार रुपये। फॉर्मूला अपना लगा देंगे, Simple Interest equal to principal into rate into time बटा हंड्रेड। पहला मेथड आपके सामने। तो Simple Interest है दो हज़ार रुपये, प्रिंसिपल है आठ हज़ार रुपये, इंटू रेट निकालना है, टाइम है, आ, चार साल का बटे सौ।
ठीक, one two three, one two three, ये जाएगा पच्चीस बार, तो यहाँ बचेगा दो गुणे दो इक्वल टू एट आर बटा पच्चीस, नीचे वन क्रॉस मल्टीप्लिकेशन आठ आर बराबर दो गुणा पच्चीस, दो से जाएगा चार बार तो आर आएगा पच्चीस बटा चार परसेंट, या फिर इसे बोल सकते हैं six mixed one by four percent. कितना आएगा? Six mixed one by four percent के करीब आएगा। अब ये तो रहा तरीका कैसे फॉर्मूले से करने का। ये तरीका कौन सा है? ये तरीका है फॉर्मूले से क्वेश्चन को सॉल्व करने का। अब इसी क्वेश्चन को अगर हम अपने मेथड से करते तो कैसे करते वो समझिए। अब एग्जाम में कैसे करेंगे वो जान लीजिए। आठ हजार रुपये दिए जाते हैं, आठ हजार रुपये दिए जाते हैं चार साल के लिए, आठ हजार रुपये दिए जाते हैं चार साल के लिए। ब्याज कितना मिलता है सर? तो चार साल में जो ब्याज बनता है वो बनता है दो हजार रुपये। क्या बनता है? आठ हजार रुपये पर जब चार साल के लिए दिए जाते हैं तो Simple Interest साधारण ब्याज कितना मिलता है? दो हजार रुपये मिलते हैं। अगर आठ हजार रुपये दिए जाते हैं एक साल के लिए, वन ईयर के लिए, कितने के लिए? वन ईयर के लिए, तो चार का लगा देंगे डिवाइड, तो कितना आएगा? पाँच सौ रुपये ब्याज मिलेगा। अब ये जो पाँच सौ रुपये हैं ये ब्याज मिलती है कितने पर मिलती है? आठ हजार पर मिलती है, गुणे सौ का कर देंगे परसेंट निकल आएगा। जीरो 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 एक जीरो से एक जीरो, कितना आया? पचास बटा आठ परसेंट आया। बेटा इसको क्या बोल सकते हैं, काट भी दें तो पच्चीस बटा चार बनेगा, यानी कि six mixed one by four percent. और यही इस सवाल का क्या हो गया आंसर। जो ताम झाम हम करते आ रहे थे, जो क्वेश्चन को लपेटते हुए आ रहे थे, उस मेथड से अगर हमें बचना है तो इस मेथड को अपनाना होगा। अब ये वन ईयर के लिए निकाला है तो ये इतना क्लियर कर दूं, वन ईयर का Simple Interest ही रेट कहलाता है। बात समझिए, एक साल में दिया गया साधारण ब्याज का प्रतिशत ही रेट यानी कि दर कहलाता है। एक साल का दिया गया साधारण ब्याज प्रतिशत ही दर कहलाता है। बोलिए कोई दिक्कत, किसी भी स्टूडेंट को कोई समस्या? चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए देखिए नेक्स्ट देखते हैं तो और भी अच्छा क्लियर हो जाएगा।
चलिए, आप लोगों ने शेयर कर दिया होगा फ्रेंड्स के साथ, सभी के साथ शेयर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए, ठीक। चलिए, अब जो प्रिंसिपल दे रखा है, अब जो प्रिंसिपल दे रखा है वो दे रखा है बारह हजार रुपये। कितना दे रखा है सर? बारह हजार रुपये। तो आपको अमाउंट मिलता है बीस हजार रुपये। कितना मिलता है? बीस हजार रुपये आपको अमाउंट मिलता है। बारह हजार पर बीस हजार का अमाउंट मिलता है। टाइम दे रखा है तीन साल का। टाइम कितना है? थ्री इयर्स का। तो पूछा है आपसे रेट क्या होगा। अब आप फास्टली निकालेंगे, मैं आपको प्रिंसिपल वाला नहीं बताऊंगा, वो आपको करना है, आप करिएगा। तो जो Simple Interest होगा, अमाउंट में से घटा दो प्रिंसिपल को, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, यानी कि बीस हजार माइनस बारह हजार, कितना आएगा Simple Interest? तो ये निकलेगा आपका आठ हजार रुपये। ठीक, कितना मिलेगा? आठ हजार रुपये। जब तीन साल के लिए आठ हजार रुपये है, तीन साल के लिए आठ हजार रुपये है, तो बारह हजार रुपये पर तीन साल में आठ हजार रुपये Simple Interest मिलता है। तो एक साल पर कितना मिलेगा? बारह हजार रुपये पर एक साल का Simple Interest कितना होगा? तो ये होगा आठ हजार बट्टा तीन। ठीक, तो आठ हजार बट्टा तीन रुपये कितने पर मिलते हैं? तो ये मिलते हैं बारह हजार पर। परसेंट सौ का गुणा कर देंगे, परसेंट निकल आएगा, एक दो एक दो, जीरो से जीरो कैंसिल, तो ये बचा आठ सौ बटा बारह, तीन गुणे बारह, चार से काटेंगे तीन बार, चार से काटेंगे दो सौ बार, दो सौ बटा तीन दो, हाँ, तीन तिया नौ परसेंट, तो कितना आया? दो सौ बटा नौ परसेंट। ठीक, इसको हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं? नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह बचेगा आठ। चलिए आप दो सौ बटे नौ परसेंट ही लिख दीजिए, वैसे होगा ये बाईस सही दो बटा नौ परसेंट, आप एक बार चेक कर लीजिएगा इसको, ठीक है, ये अभी क्लियर नहीं, चेक कर लीजिएगा। तो दो सौ बटा नौ परसेंट इसका सही जवाब होगा। तो फ्रेंड सीधी सीधी बात बता दूं आपको और सटीक तौर पर आपको बात बता दूं, क्लियर कट बात बता दूं कि जितने भी फ्रेंड्स, पहली बात तो यह है यहाँ पर पढ़ रहे हैं, जितने भी लोग आप यहाँ पर पढ़ रहे हो, जितने भी हो, और जिन्होंने अभी तक ये जो क्लास ली है उसका बेनिफिट उन्होंने लिया है और उनको पता चल गया होगा कि अब यहाँ पर एक अच्छे बेहतर तरीके से हमें तैयारी मिल सकती है।
तो फ्रेंड्स सबसे बड़ी बात तो यह है कि हमने रीजनिंग भी स्टार्ट कर दी है, जनरल साइंस भी स्टार्ट कर दी है, जनरल अवेयरनेस भी स्टार्ट कर दी है। हालांकि अभी करंट अफेयर स्टार्ट नहीं की है, आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, उस पर भी जवाब आप दे दीजिएगा। तो मैथ का तो पोर्शन पहली बार स्टार्ट हो गया है, साधारण ब्याज हो गया है, एडवांस मैथ में हमने अलजेब्रा स्टार्ट कर दिया है। तो जितने भी फ्रेंड्स हैं, सबसे पहली बात तो यह है कि आप लोगों को इसको करना है शेयर। क्या करना है? शेयर करना है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करोगे, अगर वीडियोस पर व्यूज़ नहीं आएंगे, लाइक नहीं आएंगे, कमेंट नहीं आएंगे, शेयर नहीं आएंगे, सब्सक्राइब नहीं आएंगे, तो फिर उसका फ़ायदा क्या मिलने वाला है। तो जितने भी फ्रेंड्स हैं, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, सबसे पहले तो करेंगे शेयर। अगर आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो तो करिए भाई, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। इस क्लास का जो अभी टाइम रह रहा है वो रह रहा होगा शायद 20 से 25 मिनट का, अभी मुझे नहीं पता कितने मिनट की बनी है, ठीक। तो इसका हम टाइम टेबल भी अभी एक घंटे तक ले जाने की सोच रहे हैं कि एक घंटे तक इस क्लास का भी टाइम ले, ले जाएंगे। और जो जितनी भी क्लासेस हैं उनको फास्टली टाइम से करा दें, क्योंकि आपके पास सिर्फ 60 से 70 दिन का समय बचा है। और जितने भी लोग जिनको जनरल साइंस की पीडीएफ चाहिए वो मेरे से डिस्कशन कर सकते हैं। आ, मेरे व्हाट्सअप नंबर पर नंबर है अट्ठानवे सत्तर पैंसठ इकतालीस तेरह, तो nine eight seven zero six five four one one three इस व्हाट्सअप नंबर पर आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा कि सर मुझे जनरल साइंस की 1500 क्वेश्चन वाली पीडीएफ चाहिए। तो और उसकी जो प्राइस है वो बता देता हूँ, फोर्टी नाइन रुपीज़ है, ज़्यादा नहीं है। तो उसकी पीडीएफ फॉर्मेट में है, उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री प्लस बायोलॉजी तीनों के क्वेश्चन मिक्स हैं, तो तीनों के क्वेश्चन उसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। और अब हाँ, सभी के सभी क्वेश्चन, क्वेश्चन विद आंसर, तो इस तरीके से आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए तो आज की क्लास को यहीं फिनिश करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को, आ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक तो भरमार करके देना ही देना है। यूट्यूब पर दिखा देना है इस बार कि बंदा आ गया है पढ़ाने को DRDO के लिए, ठीक है। चलिए, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।